Assalamualaikum, मैं आयशा Aaj Aapke sath share कर रही हूँ पोहा आलू के कटलेट्स बनाने की recipe, जिसे हम बिना किसी कोटिंग के डीप फ्राई करके बनाएंगे। ये ऑयल में बिल्कुल भी छूटेगी नहीं, एकदम ही क्रिस्पी बनेगी, ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करेगी। हम इसे दो तरह बनाकर तैयार करेंगे, एक चीज़ के साथ और एक बिना चीज़ के। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। एक बार इस recipe को बिना स्किप के देखकर पूरी तरह फॉलो करके बनाएं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो इस recipe को पूरा देखकर इस recipe को ट्राई करना। Recipe pasand aaye तो प्लीज़ video को एक लाइक कर देना। Channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर देना। हमसे ऐसे ही जुड़े रहने के लिए चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। कटलेट्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप पोहा लिए हैं। पोहा को हमें एक बाउल में ऐड कर देना है। अब हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। पानी से हमें अच्छे से पोहे को धो लेना है। पोहे को धोकर एक छन्नी में नितार देना है। नितार कर हम इसे साइड पर रख देंगे। फिर हम इसकी दूसरी प्रोसेस में जाएंगे। परफेक्ट डिटेल में recipe शेयर की है, बिना स्किप के देखोगे तो परफेक्ट आपकी भी ऐसे ही क्रिस्पी कटलेट्स बनकर तैयार होगी। पोहा को धोकर हमने नितार कर साइड में रख दिया है। कटलेट्स बनाने के लिए हमने 500 ग्राम आलू का इस्तेमाल किया था। आलू को बॉईल करके ठंडा करके छिलका निकाल कर ले लिया है। आलू को बॉईल करते वक्त ध्यान रखना है, आलू को हमें ओवर बॉईल नहीं करना है। बॉईल करने के बाद एक छन्नी में ठंडा होने के लिए रख देना है। जब आलू ठंडे हो जाए फिर उसका छिलका निकाल कर उसे अच्छे से मैश कर लेना है। हमने यहाँ पर आलूओं को मैश करके ले लिया है। अब हमें यहाँ ऐड करना है एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, एक छोटी चम्मच हरी मिर्चों की पेस्ट, एक चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ऐड की है। मिर्च का इस्तेमाल आप अपने टेस्ट के हिसाब से करें, कम या ज़्यादा ऐड कर सकती हो। एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, जो बिल्कुल ऑप्शनल है। इससे कटलेट्स का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है, आधी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधी चम्मच हल्दी ऐड की है, आधी चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच मैंने नमक ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर दे। एक छोटी चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे, एक नींबू का रस हम यहाँ ऐड कर देंगे, दो चम्मच हमने यहाँ पर सफ़ेद तिल ऐड कर दिए हैं। हरा धनिया बारीक बारीक कट करके हमें यहाँ ऐड करना है। एक मोटी हरे धनिए का इस्तेमाल किया है। मैंने यहाँ पर टोस्ट का इस्तेमाल किया है, ये मैं आपको बता रही हूँ। ऐसे मैंने दस टोस्ट लिए थे, जिसको मैंने मिक्सर में ऐड करके पीस कर पाउडर बना लिया है। आप इसकी जगह पर ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल कर सकते हो। इसे ऐड करने के बाद जो पोहे हमने भिगो कर रखे थे छन्नी में नितार कर, उसे हाथों से मैश करते हुए इसमें ऐड कर देने हैं।
बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी कटलेट्स बनकर तैयार होती है। बस इन टिप्स का आप ध्यान रखें, आलू को ओवर बॉईल ना करें, ठंडा कर कर इस्तेमाल करें। पोहे को छन्नी में नितार कर उसका सारा पानी एक्स्ट्रा नितर जाने के बाद हाथों से मैश करके इसमें ऐड करें। हमने यहाँ पर पोहे ऐड कर दिए हैं। इस सारे मिश्रण को हम हाथों से एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ये मिक्सचर हमारा रेडी है कटलेट्स बनाने के लिए। आप इसे देख सकते हो, इस तरीके का मिक्सचर हमें बनाकर रेडी करना है। ये परफेक्ट बनकर रेडी है। अब हम इसे कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बोल जितना मैंने यहाँ से मिक्सचर लिया है। आप इसे अपने पसंद की कोई भी शेप में बनाकर रेडी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर एक प्लेट पर ऑयल लगा लिया है। दोनों हथेलियों पर ऑयल लगा लेंगे। जो मिक्सचर हमने लिया था उसे अच्छे से दोनों हाथों में प्रेस करते हुए एक बॉल बना लेंगे। ध्यान रहे एकदम अच्छे से प्रेस करके बिना क्रैक का ये बॉल हमें बनाकर रेडी करना है। अब हम इसे प्लेट पर रखेंगे और हाथों से इसे प्रेस कर लेंगे। मेरे पास ये हार्ट शेप का कटलेट्स बनाने का सांचा है। आपके पास ना हो तो आप इसे गोल कटलेट्स बनाकर भी रेडी कर सकते हो। मैंने यहाँ पर इसे रखकर प्रेस किया है और साइड की कॉर्नर्स को निकाल लिया है। अब हम यहाँ पर से इसे निकालेंगे। हमने ऑयल लगाया है, ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। हाँ, आप कोई भी सांचे का इस्तेमाल करें तो उस सांचे पर भी ऑयल लगा लें उसकी कॉर्नर्स पर। अब हम यहाँ से हमारी कटलेट्स को रिमूव कर लेंगे। आप देख सकते हो कटलेट्स हमारी बनकर रेडी है। हम यहाँ पर कुछ तिल ऐड करेंगे और इसे प्रेस करेंगे। इससे फ्राई कर कर बहुत ही अच्छा लुक आएगा हमारी कटलेट्स पर। आपके पास कोई सांचा या मोल्ड ना हो शेप देने के लिए तो आप इसे कबाब या टिक्की की तरह गोल शेप में भी बना सकते हो। मिक्सचर लेना है, थोड़ा कम मिक्सचर लेंगे, फिर इसे प्रेस करते हुए एक क्रैक फ्री बॉल बना लेंगे। फिर हथेलियों से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे कबाब या टिक्की का शेप दे दे। आप देख सकते हो, बस इसका जब बॉल बनाए तो प्रेस करते हुए बनाए, थोड़ा वजन देकर हाथों पर, और फिर जब इसको शेप दे तो हल्के हाथों से दे। फिर इसके ऊपर हम थोड़े से तिल लगा लेंगे। तिल लगाने के बाद प्रेस करें, वरना फ्राई करते वक्त सारे तिल छूट जाएंगे ऑयल में। अब हम यहाँ पर चीज़ वाली कटलेट्स बनाकर रेडी कर लेंगे। एक टिक्की बनाएंगे, चीज़ ऐड करेंगे। मैंने मोज़रेला चीज़ ऐड की है, आपके पास जो अवेलेबल हो ऐड कर सकते हो। साइड्स को हम इस तरह हल्के हाथों से प्रेस करते हुए सील कर देंगे। फिर हम यहाँ पर इसे रोल करते हुए कबाब या कटलेट्स का शेप दे देंगे। आपको चीज़ पसंद हो, बच्चे चीज़ खाना पसंद करते हो तो आप इसे चीज़ के साथ बनाएं या फिर आप इसे बिना चीज़ के भी बना सकते हो। दोनों तरह ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे बनाएं, सर्व करें, आपको ये पसंद आने वाली है। घर में ये सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। इसी तरह हम सारी कटलेट्स बनाकर रेडी कर लेंगे।
इस मिक्सचर से इसी दो प्लेट कटलेट्स की बनकर रेडी होगी फ्रेंड। ये बहुत ही बजट फ्रेंडली भी है। इस मिक्सचर से आपकी बहुत सारी कटलेट्स बनकर रेडी होने वाली है। मेरे यहाँ पर एक प्लेट फ्राई होकर सर्व हो चुकी है। ये इतनी टेस्टी है खाने में फ्रेंड्स। इसे फ्राई करते वक्त कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। कटलेट्स को फ्राई करते वक्त हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, ऑयल के टेम्परेचर को मीडियम रखना है। अगर हम इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो कटलेट्स ऊपर से कलर पकड़ लेगी और क्रिस्पी नहीं बनेगी। अगर हम इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो कटलेट्स ऑयल अब्जॉर्ब कर लेगी। इसलिए इसको फ्राई करते वक्त मीडियम फ्लेम रखना है और मीडियम टेम्परेचर पर ही इसे अच्छा सा कलर आने तक फ्राई करना है। एक साथ में बहुत ज़्यादा कटलेट्स फ्राई करने के लिए ऐड ना करें, वरना कटलेट्स एक दूसरे से चिपकने लगेगी। थोड़ी थोड़ी दूरी पर कटलेट्स को ऑयल में ऐड करें। तुरंत चम्मच ना चलाएं, दो मिनट सेट होने दें। थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा हमारे कटलेट्स का, तब इसमें चम्मच चलाएं और इसकी साइड को चेंज करें। फ्राई करते वक्त इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपकी कटलेट्स एकदम ही क्रिस्पी फ्राई होकर रेडी होगी, चिपकेगी नहीं, टूटेगी नहीं, ऑयल अब्जॉर्ब नहीं करेगी, एकदम ही परफेक्ट क्रिस्पी आपकी कटलेट्स बनकर रेडी होगी। इसी तरह हम सारी कटलेट्स को फ्राई कर कर तैयार कर लेंगे। क्रिस्पी और टेस्टी कटलेट्स को आप बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को बिना किसी स्किप के पूरा देखें। एकदम ही परफेक्ट रेसिपी आपके साथ शेयर की है। आप इस रेसिपी के साथ बहुत ही आसानी से इस कटलेट्स को बनाकर रेडी कर सकते हो। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो। As a tea time snack भी ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे चीज़ के साथ भी बनाकर रेडी कर सकते हो, जो बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, कमेंट करके हमें अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस।